कर्क सिंह वालों की ट्रांसफर, प्रमोशन की इच्छा होगी पूरी, कन्या वाले पैसों के लेन देन में सावधानी बरतें। कर्क राशि वाले अपने कारोबार को बढ़ाने की सोच रहे हैं तो शुभचिंतकों से सलाह लेना न भूलें। सिंह राशि के जातक संतान संबंधित किसी मामले को लेकर चिंतित रहेंगे। कन्या राशि वाले पैतृक संपत्ति को लेकर परिवार के सदस्यों से विवाद कर सकते हैं। पढ़े कर्क सिंह कन्या वालों का साप्ताहिक राशिफल। गणेश जी कहते हैं कि कर्क राशि वालों के लिए यह सप्ताह शुभ और लाभकारी साबित होगा। सप्ताह की शुरुआत से ही आप अपने समय का प्रबंधन करेंगे। इसका मतलब है कि सोच समझकर योजना बनाने और बजट बनाने से ही आपके सोचे हुए काम बिना किसी आर्थिक समस्या के समय पर पूरे हो जाएंगे। नौकरी पेशा लोगों को कार्यस्थल पर अपने सीनियर और जूनियर दोनों का सहयोग मिलेगा। अगर आप अपने प्रमोशन या ट्रांसफर का इंतजार कर रहे थे तो इस हफ्ते आपकी यह इच्छा पूरी हो सकती है। अगर आप अपने कारोबार को बढ़ाने की सोच रहे हैं तो शुभचिंतकों से सलाह लेना न भूलें। सप्ताह के मध्य में आपको किसी मांगलिक या धार्मिक कार्यक्रम में शामिल होने का अवसर मिलेगा। अविवाहित लोगों का विवाह तय हो सकता है। प्रेम संबंध मजबूत होंगे। आप अपने प्रेमी के साथ अच्छा समय बिताएंगे। जीवन साथी के साथ आपका तालमेल बेहतर रहेगा। आप अपने परिवार के साथ पिकनिक या लंबी दूरी की यात्रा की योजना बना सकते हैं। भाग्यशाली रंग पीला। भाग्यशाली अंक 11। गणेश जी कहते हैं कि यह सप्ताह सिंह राशि वालों के लिए मिलाजुला साबित होगा। सप्ताह की शुरुआत में जहां आपको अपने करियर और व्यापार से जुड़ी अच्छी खबरें मिलेंगी और मित्रों आदि का सहयोग मिलेगा, वहीं सप्ताह के उत्तरार्ध में कार्यों में कुछ रुकावटें आने से मन अशांत रहेगा। इस सप्ताह घर हो या कार्यस्थल, आपको छोटी छोटी बातों को नजरअंदाज करके सिर्फ अपने लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। सप्ताह के मध्य में कामकाजी महिलाओं को घर और ऑफिस के बीच संतुलन बनाने में दिक्कत हो सकती है। परिवार के किसी सदस्य से अनबन होने से मानसिक तनाव रहेगा। इस दौरान आपका ज्यादातर समय घरेलू समस्याओं का समाधान खोजने में बीतेगा। प्रेम संबंधों को मजबूत बनाने के लिए आपको अपने लव पार्टनर की निजी जिंदगी में ज्यादा दखल देने से बचना होगा, नहीं तो बात और बिगड़ सकती है।
संतान से जुड़ा कोई मामला आपकी चिंता का बड़ा कारण बन सकता है। अपनी सेहत का खास ख्याल रखें। कुछ पुरानी बीमारियाँ फिर से उभरने की संभावना है। डॉट भाग्यशाली रंग बैंगनी। भाग्यशाली अंक तीन। कन्या साप्ताहिक राशिफल 2024 नवंबर। गणेश जी कहते हैं कि कन्या राशि के जातकों को इस सप्ताह अपने धन और समय का प्रबंधन करना होगा, अन्यथा उन्हें बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। सप्ताह की शुरुआत में आपको घर की मरम्मत या किसी अन्य काम पर काफी धन खर्च करना पड़ सकता है। इससे आपका बजट गड़बड़ा सकता है। व्यापारी जातकों को भी बाजार में फंसे पैसे निकालने के लिए काफी भागदौड़ करनी पड़ सकती है। सप्ताह की शुरुआत में आपको ऑफिस के काम या व्यापार के सिलसिले में लंबी या छोटी दूरी की यात्रा करनी पड़ सकती है। यात्रा के दौरान अपने स्वास्थ्य और सामान दोनों का ध्यान रखें और पैसों के लेन देन में बहुत सावधानी बरतें। परीक्षा और प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे छात्रों को कड़ी मेहनत करने पर ही मनचाही सफलता मिलेगी। पैतृक संपत्ति को लेकर परिवार के सदस्यों के साथ विवाद होने की संभावना है। विदेश से संबंधित व्यापार करने वालों को सप्ताह के उत्तरार्ध में कोई अच्छी खबर मिल सकती है। प्रेम संबंधों में सोच समझकर कदम उठाएँ और इसे जाहिर करने से बचें, अन्यथा आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। जीवन साथी का स्वास्थ्य आपकी चिंता का कारण बन सकता है।